हेलो गाइस, Realme Buds N1 जो किया पर Realme की तरफ से एक न्यू TWS एरबोट फाइंड दी इंडिया में 9 सेप्टेमबर को लॉंच किया जा रहा है और 12 पेम पर इसकी सेल अमजोन पर स्टार्ट वो गया निकि Realme इसे अमजोन से पढ़ करके इंडिया में लॉंच कर रहा है यहाँ पर Realme इसकी प्रैसिंग के बारे में कोई डीटिल्स नहीं लाया लेकिन इससे लेटेट बहुत सारी नियून फीचर इस पेशिटिकेशन और बहुत सारी डीटिल्स आ चुकिए चलिए आगे विट में डीटिल्स पर बात करते हैं Realme Birds and One जो कि हाँ पर Noise Off Game On जिसमें Elevated Ideo Bliss जिसमें 46 डीबी Hybrid Active Noise Cancellation के साथ आता है जो कि हाँ पर 46 डीबी Noise को Reduce करता है और Hybrid Noise Cancellation है जो कि हाँ पर Next Level का Experience प्रोवाइड करता है Public Paces पे साथी इसमें 360 डीगरी Special Ideo का Effect मिल जाता है जो कि हाँ पर गईस हमें एक Next Level का Surrounding Sound Experience प्रोवाइड करता है Realme Buds N1 जो कि हाँ पर Feel the Energies इसमें 12.4 mm का Dynamic Bass Driver मिल जाता है जो कि हाँ पर गईस हमें एक Next Level का Bass के साथ Balance Ideo प्रोवाइड करता है High Definition में और इसके साथ साथ इसमें Dynamic Sound Effect भी मिल जाता है जो कि Dynamically Sound हमें प्रोवाइड करता है साथी इसमें Total 40 Hours का Playtime मिल जाता है यानि कि Single Charge में यह हमें Total 40 Hours का Playtime प्रोवाइड करता है अब Each Earbuds में आपको Different Playtime मिल जाएगा इसमें Fast Charging का भी Options होगा लेकिन Realme उसके बारे में Reveal नहीं किया है लेकिन इसमें Total 40 Hours का Playtime में ANC के केस में यहाँ पे थोड़ा सा बैटरी रेडियोस होता है साथी यह IP55 Water and Dust Resistant के साथ आता है जिससे Easily Outdoors में Light Rain डिजल्स में जिम के लिए Workouts के लिए हम इस प्रिश्टी यूज कर सकते हैं इसके Charging केस में और नहीं Earbuds में कोई प्राब्लम होने वाले ही तो यहाँ पर असले कि काफी सारे देखने को मिल जाएंगे तो आप इस टेट में डेहते रहिए मैं आपको इसका डेफिनिटी एक और वीडियो बना के प्रोवाइड करूंगा सारे डीटल्स और प्राइसिंग ताकि आप जाके पर्चेस करें अपने गेमिंग के लिए